आपको दिखाने जारी हूँ कि हम अपने बेकार पड़े चकले से कैसे एक यूसफुल चीज बना सकते हैं तो चलिए मेरे साथ आपको इसके लिए दो चकलों की जरूरत होगी एक उपर है और एक नीचे है और एक आपको बना सकते हैं बाटल की जरूरत होगी ताकि आप इन्हें स्टिक कर सकें तो मैंने इसे ग्लूगन की हल्प से स्टिक कर दिया हैं दोनों को और आप देखें यह इसका वज़त उठा सकता है देखें तो आप मैं इसे कलर करने जा रही हूँ उसके लिए आपको एक पेंट की जरूरत होगी च अचलिए देखते हैं पेंट करने के बाद इसका पूरा लुक कैसा आता है और इस पे आप कोई डैकोरेटिव लेस भी लगा सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं तो गैस अब आप जैसा की देख सकते हैं यह पेंट हो चुका है और अब मैंने इसे सूखने के लिए रखा है और जैसे ही यह ड्राइ हो जाएगा तो हम इस पर यह फ्लावर्स रख देंगे आप देख सकते हैं इससे रूम के कोने की सुन्दरता कैसे बढ़ गई है कोई कह सकता है कि इससे दो चकलों का यूज़ करके बनाया गया है इस टेबल को गाइस आफ्टर पुटिंग दा फ्लावर्स यूज़स सी देख सकते हैं कि इससे चकली का यूज़ करके इस खुबसूरत सी जो डेकोरेशन को बनाया गया है तो इसी तरह से हम घर के हमारी बहुत सारी ऐसी चीज़े होती है जो किसी भी उसकी नहीं होती है और हम उनको इस तरह से काम में ला सकते हैं तो ऐसे ही डिफरेंट और यूनीक आइडियाज के लिए लाइक करें इस वीटियो को और सब्सक्राइब करें माई चैनल जोती लाइफ स्टाइल और आइडिया पसंद आया होगा और अगर पसंद आया है तो प्लीज लीव कॉमेंट एंड शेयर एंड सब्सक्राइब फिर मिलते हैं किसी वीडियो में तब तक के लिए बुबाई टेक क्या